हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC MEDICINE पे। हम अपने इस चैनल पे दवाइयों की जानकारी, रोगों की जानकारी एवं स्वास्थ्य देखभाल से जुड़े हर एक टॉपिक की जानकारी यहाँ पे देते रहते हैं। तो अगर आप भी हमारे इस चैनल पे नए हैं तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन कॉफसिल के Coughsyrup के बारे में। जी हाँ, ये जो कॉफसिल का Coughsyrup है ना, खासकर बहुत ज़्यादा आपको कफ बनती है, खांसी आती है, कफ वाली समस्या हुई, सर्दी जुकाम की समस्या हुई, बंद नाक की समस्या हुई या खांसी से खांसी के दौरान आपकी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जुड़े जितने भी इन्फेक्शन इन्फ्लामेशन होते हैं उन सभी को दूर करने के लिए इस कॉफसिल के Coughsyrup को बनाया गया है और इसका बहुत ही बेहतरीन असर देखने को मिलता है। तो आज हम जानेंगे इस Coughsyrup के अंदर मेन कंपोजिशन कंटेंट क्या-क्या चीजें मिली हुई होंगी, इसका उपयोग कहां-कहां देखने को मिल जाता है, इसके काम करने का तरीका यानी कि मैकेनिज्म ऑफ एक्शन क्या है, इसके इस्तेमाल करने का सही तरीका, इसका डोज, प्रिकॉशन, साइड इफेक्ट, मतलब इस सिरप की हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी information मिस न होने पाए। जी हाँ, अगर हम कॉफसिल के Coughsyrup के कंपोजिशन की बात कर लें तो तीन चीज मिली होगी। सबसे पहला है डाइफेनहाइड्रामाइन, जो कि आपके पर 5 एम एल में चौदह दशमलव जीरो आठ एम जी मिला होगा। अमोनियम क्लोराइड की बात कर लें तो पर 5 एम एल में 138 मिलीग्राम मिला होगा। वहीं पे सोडियम सिट्रेट की बात कर लें तो पर 5 एम एल में सत्तावन दशमलव जीरो तीन मिलीग्राम के अमाउंट में ये मिला होगा। अगर हम बात करेंगे इसके मैन्युफैक्चरर की तो सिप्ला हेल्थ केयर लिमिटेड इसको बनाती है, जो कि बहुत ही मानी जानी फार्मा कंपनी है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हैं और 100 एम एल के सिरप के बॉटल की कीमत लगभग नब्बे पंचानवे रुपए के आसपास मिल जाती है। अगर हम बात करेंगे इसके यूजेस की तो जैसा कि हमने बताया Coughsyrup है, ये कफ को दूर करती है। कफ से रिलेटेड जो आपकी अदर कह सकते हो बंद नाक की समस्या हुई, जकड़न की समस्या हुई, सांस लेने में दिक्कत की समस्या हुई, उन सभी चीज़ों को दूर करने के लिए ये कॉफसिल का Coughsyrup doctor आपको देते हैं, सजेस्ट करते हैं। अगर हम बात करेंगे इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, काम करने का तरीका क्या है, तो इसमें टोटल तीन कंटेंट मिले हैं, तीनों का अपना अपना रोल होता है। एक एक करके अगर बात कर ले तो सबसे पहले जो डाइफेनहाइड्रामाइन है ना, एंटी एलर्जिक मेडिकेशन है, यानी कि जो कफ के दौरान जो एलर्जिक सिम्टम होते हैं उसको दूर करता है। अब एलर्जिक सिम्टम जैसे आपका नाक बहना, आंख से पानी आना या छींक आना, उसको दूर करने के लिए डाइफेनहाइड्रामाइन जरूरी है। अमोनियम क्लोराइड की बात कर लें तो एक तरीके से एक्सपेक्टोरेंट होता है, जो कि आपका जो म्यूकस होता है, फ्लेगम होता है, कफ होता है, उसके स्टिकनेस को घटाने का काम करता है और रिमूवल करता है, एयरवे से उसको रिमूव करता है, फ्लेगम कफ म्यूकस को रिमूव करने के लिए अमोनियम क्लोराइड बेस्ट माना जाता है। वहीं पे सोडियम सिट्रेट की बात कर लें, एक तरीके से म्यूकोलाइटिक एजेंट होता है, जो कि आपके फ्लेगम को, म्यूकस को पतला करने का काम करता है, थिन करने का काम करता है और कफ को आसानी से बाहर निकालने के लिए ये आपका क्या सोडियम सिट्रेट जरूरी होता है। तो इस प्रकार से डाइफेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट मिल करके आपका कफ भी दूर कर दिए, आपका एलर्जिक सिम्टम भी दूर कर दिए, सांस लेने में जो दिक्कत हो रही थी वो भी दूर कर दिए। यह इसके काम करने का तरीका हुआ।
अगर हम बात करेंगे इसके डायरेक्शन फॉर यूज, कैसे यूज करना है, तो कोशिश कीजिए अपने डॉक्टर से सलाह ले लीजिए, वो आपको जिस डोज में जैसे ही बताएं वैसे लेना होगा तो ज़्यादा अच्छा असर देखने को मिलेगा। वैसे आपको कोशिश करना है मेजरिंग कप से, चम्मच के साथ मेजर्ड अमाउंट में ही लेना है, कभी बॉटल से नहीं लेना है, ज़्यादा चला जाता है, कम चला जाता है तो दिक्कत हो सकती है। अगर हम बात करेंगे प्रिकॉशन, क्या सावधानी रखनी है, तो ये जो Cofsils cough syrup है ना, किडनी डिजीज वालों के लिए अनसेफ मानी जाती है, तो वो आपके डॉक्टर के सलाह के बाद कोई रिकमेंडेड सिरप ही ले। Cofsils syrup खासकर ब्रेस्ट फीडिंग जो मदर होती है उनके लिए अनसेफ मानी जाती है, क्योंकि बच्चों के लिए भी हानिकारक हो सकती है। साथ ही साथ इसे पीने के बाद अल्कोहल का कंजप्शन न करें, क्योंकि थोड़ा सा रिलैक्स फील या ड्राउजी फील हो सकता है। वहीं पर अगर बात करते हैं Cofsils cough syrup alertness को डिक्रीज करती है, तो इसे पीने के बाद ड्राइविंग वगैरह करना अवॉइड करें। साथ ही साथ अगर प्रेग्नेंट वुमेन की बात कर लें तो प्रेगनेंसी के दौरान भी कॉफसिल का कफ सिरप अनसेफ माना जाता है, तो वहां पे भी आपको लेना अवॉइड करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आपके प्रिकॉशन में हो गई। वहीं पे अगर बात करते हैं साइड इफेक्ट, देखिए साइड इफेक्ट कब आएगा, जब आप डॉक्टर से सलाह नहीं लोगे, बहुत ज़्यादा ओवरडोज ले लिया या आपको सूट नहीं किया, तो क्या थोड़ा सा पीने के बाद स्लीपीनेस फील होगा, थोड़ा सा डिजीनेस, चक्कर सा या कह सकते हो थोड़ा सा ड्राउजीनेस सा फील होगा। तो ये इसके साइड इफेक्ट होते हैं अगर आपने ज़्यादा ले लिया। बाकी आपको प्रिकॉशन तो समझ ही में आ गया होगा कैसे किनको नहीं लेना है और क्या ध्यान देना है। मेजरिंग कप से या चम्मच से या जितना डॉक्टर बोले उतना ही लेना पड़ेगा। काम करने का तरीका भी पता चला और उसका उपयोग भी पता चला, और इसमें क्या-क्या मिला होता है, कौन बनाता है, दाम क्या है, हर एक चीज़ की जानकारी आपको हमने यहाँ पे दी। उम्मीद होगी इस चीज़ की जानकारी अच्छी लगी होगी। इसी तरीके से ढेर सारे जो अलग-अलग कफ सिरप होते हैं, दवाइयाँ होती हैं, टैबलेट, कैप्सूल, ऑइंटमेंट होता है, सबकी जानकारी आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी। प्लेलिस्ट वगैरह को विजिट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। Thank you so much, all the very best.